नमस्कार, बहुत स्वागत है। स्पेशल देख रहे हैं आप अपने एस्ट्रो फ्रेंड के साथ और ज्योतिष के एक ऐसे पड़ाव पर हम आए हैं, एक ऐसे कार्यक्रम में हम आपको लेकर के आए हैं जहां पर सब कुछ बहुत डिफरेंट होता है। और आपको पता है कि आपका एस्ट्रो फ्रेंड जो ज्योतिष में जब मैं घुसता हूं तो बस घुस ही जाता हूं। आज हम आपको एक ऐसा, ऐसी जानकारी देने जा रहे हैं जो आप शायद नहीं कभी सोचे होंगे। आज हम चर्चा करेंगे उनके लिए जो दुनिया को हंसाने का काम करते हैं। जी हाँ, हम बात करते हैं, हम बात कर रहे हैं कॉमेडियंस की जो हंसाते हैं अपनी कविताओं से, अपनी हरकतों से, अपने संवादों से, अपने चुटकुलों से, अपने पंचेस से, हर एक चीज़ से बस आपको हंसा जाते हैं। हम भी अपने जीवन के तमाम तनावों से बाहर निकल करके, तमाम अवसादों से बाहर निकल करके और उन्हें देखकर हंसते हैं और खिलखिला उठते हैं, वो हमें गुदगुदा जाते हैं। लेकिन कभी सोचिए उनके बारे में भी जो इतना हंसाते हैं, क्या कभी आपने उनके लिए दुआएं मांगी हैं? याद करिए, बहुत सारे नाम हैं जो बॉलीवुड में हैं, जिनमें से आजकल सबसे ज़्यादा श्री कपिल शर्मा जी चलते हैं, जो कि सोनी चैनल्स, चैनल पे आते हैं, द कपिल शर्मा शो नाम से। कितना हंसाते हैं। कॉमेडियंस जितने हैं, हास्य व्यंग्य के कवि जितने हैं, जितने स्टैंड अप कॉमेडी करते हैं, आजकल नया प्रचलन आया है जो कि कहीं कैफ़े वगैरह में या फिर कहीं होटल वगैरह में अपना ऐसे करते रहते हैं, स्टैंड अप कॉमेडी करते हैं, लोग सुनने जाते हैं, हंसते हैं। कभी उनके विषय में सोचा है? उनके कुंडली के ग्रहों का योग कभी सोचा है? आज मैं वही चीज़ बताऊंगा आपको, क्योंकि जो हंसाने वाला होता है उसके कुंडली में कुछ गम के योग इतने खतरनाक होते हैं जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। ऐसा व्यक्ति जो हंसी देता है वो अपने हिस्से की हंसी देता है, तो उसके हिस्से से उतनी खुशी चली जाती है। किसी भी कॉमेडियन की लाइफ, व्यक्तिगत जीवन कभी भी आप अच्छा नहीं पाएंगे। ये उसी तरह से है जैसे चिराग के तले अंधेरा होता है। ये उसी तरह है जैसे धूप के बाद उजाला होता है, जैसे उजाले के बाद धूप होती है, जैसे फ्लाईओवर पे चढ़ाव के बाद ढलाव होता है, ढलान होता है। मतलब एक शाश्वत नियम है।
तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, गजल है ना, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। तो जो हंसाया, जो हंसा, उसके पीछे किन ग्रहों का सपोर्ट होता है जो खुद को वो दुख और दर्द में झोंकता हुआ आपके जीवन में खुशियों का रंग भर जाता है। क्या योग होता है? योग एक अलग विषय है, ज्योतिषीय एंगल है, लेकिन इसका व्यवहारिक एंगल जो मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं वो ये कि इनके दर्द को कम करने की दुआ हम आप मांग सकते हैं। योग तो खैर होता ही है, बता ही देंगे, ज्योतिषी हैं तो वो तो समझा ही देंगे। लेकिन हम जो उद्देश्य लेकर के आए हैं, आज Jyotish Zara Hat Ke कार्यक्रम में हमने शुरुआत में छेड़ा ऐसे, तो हमें याद आया अचानक, तो हमने कहा कि आज इस पर भी एक कार्यक्रम मैं कर ही देता हूँ कि जो आपको हंसाता है वो अंदर से बहुत टूटा होता है। तो हम कुछ नहीं तो हंसने के बाद एक दुआ करें उसके लिए, एक हम उसके लिए प्रार्थना करें कि हे नाथ, हमें जो हंसा रहा है वो कभी रोए ना। इतना ही मांग लीजिएगा, बहुत छोटी सी दुआ है ये, लेकिन अगर आप मांग लेंगे तो वो हंसाने वाला भी शायद आपकी उस छोटी सी दुआ से कभी हंसेगा। मार्मिक तथ्य है, फीलिंगफुल है, इसको फील करेंगे, समझेंगे तो ज़रूर आपके लिए कल्याण की, आपके मन में कल्याण की भावना आएगी। तो हंसाने वाला वाकई में अंदर से बहुत रोता है। कुंडली का योग ये होता है कि ऐसे व्यक्ति का संबंध लग्न का सम, ऐसे व्यक्ति के लग्न का संबंध शनि से हंड्रेड परसेंट होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। लग्न लग्नेश का संबंध शनि से होना ही होना है। वो अंदर से टूटेगा, जितना टूटेगा हंसा सकता है। शनि का संबंध लग्न से जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा वो व्यक्ति अंदर से टूट के आपको हंसाएगा। उसके पास पंचेस उतने होंगे, उतना वो थॉट्स निकाल के लाएगा। इसके और भी डिफरेंट डिफरेंट एंगल पर इसका फल होता है। एक ग्रह सिर्फ एक ही जगह फल नहीं देता है। प्लस एक योग बड़ा खतरनाक और बड़ा आलीशान होता है। अब खतरनाक और आलीशान कैसे होगा? जी हाँ, खतरनाक इसलिए कि भयानक हंसने वाले होते हैं, हंसाने वाले होते हैं, और खतरनाक और आलीशान इसलिए क्योंकि किसी को भी हंसाने की क्षमता रखते हैं। कुंडली में बृहस्पति, चंद्रमा और शुक्र में आपसी तालमेल जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा वो व्यक्ति हंसमुख होगा और अंदर से टूटा रहेगा। बहुत सारी इस पर और भी चीज़ें हैं जो प्रकाश में डाल सकता हूँ, बता सकता हूँ। कभी मिलेंगे, कभी प्लान मैं करता हूँ कि एक छोटा सा सेमिनार करूँ आप लोगों के लिए, आप लोगों के साथ कहीं पर गेट टुगेदर किया जाए सुबह से शाम तक। कुछ ऐसे प्लानिंग हम कर रहे हैं आप लोगों के लिए। Thank you so much. हंसते रहें, हंसाते रहें और आप लोगों से प्रार्थना है, रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग जो भी कॉमेडियन आपके लिए कॉमेडी कर रहा है, आप फेसबुक पे देखते हुए, इंस्टाग्राम पे देखते हुए, यूट्यूब पर देखते हुए, उसके हंसाने से आप हंस रहे हैं तो उसके लिए दुआ ज़रूर करिएगा कि वो भी अपने जीवन में हमेशा खुश रहे, हंसता रहे। Thank you so much इस प्यार के लिए, ये मोहब्बत के लिए। और चौदह पंद्रह को पटना में मुलाकात कर सकते हैं। नमस्कार।